अस्सलाम वालेकुम। एंटरप्राइज़ एप्लीकेशन डेवलपमेंट। आज हम इस कोर्स का बत्तीसवां lecture स्टार्ट करेंगे। आज के lecture में हम डाटा कन्वर्जन पढ़ेंगे और ये देखेंगे इसकी ज़रूरत कहाँ पर पड़ती है। आज से पहले वाले लेक्चर्स के अंदर हमने data binding का टॉपिक कवर किया था और हमने ये देखा था कि अगर आपके पास सोर्स में भी एक टेक्स्ट बॉक्स है और डेस्टिनेशन में भी एक टेक्स्ट बॉक्स है तो आप उन दोनों को कैसे बाइंड करते हैं, ठीक है। और दोनों में टेक्स्ट प्रॉपर्टी ही यूज़ हो रही थी, यानी कि सोर्स और डेस्टिनेशन दोनों कंपेटेबल थे। आज के lecture में हम ये देखेंगे अगर तो सोर्स आपके पास टेक्स्ट बॉक्स है और टारगेट आपके पास चेक बॉक्स है, यानी कि दो डिफरेंट कंट्रोल्स हैं और डिफरेंट कंट्रोल्स की डिफरेंट प्रॉपर्टीज़ को आपने बाइंड करना है। टेक्स्ट बॉक्स के अंदर एक टेक्स्ट की प्रॉपर्टी है जिसको आप बाइंड करना चाह रहे हैं चेक बॉक्स की बुलियन प्रॉपर्टी के साथ। तो बेसिकली ये दो डिफरेंट टाइप के प्रॉपर्टीज़ हैं, इनकम्पैटिबल हैं, ठीक है। तो अगर आपने इस तरह की कंट्रोल्स को या प्रॉपर्टीज़ को बाइंड करना होता है तो दरमियान में आपको वैल्यू कन्वर्टर को यूज़ करना पड़ता है, यानी कि आपको डाटा को कन्वर्ट करते हैं, टेक्स्ट को आप किस में कन्वर्ट करेंगे, बुलियन के अंदर, और इसी तरह से बुलियन को आप कन्वर्ट करेंगे टेक्स्ट के अंदर। तो आज के lecture में हम ये देखेंगे अगर आपके पास इस तरह का केस है जहाँ पे दो डिफरेंट कंट्रोल्स हैं जिसकी डिफरेंट प्रॉपर्टी जो कि इनकम्पैटिबल हैं, ठीक है, तो उसके लिए हमें दरमियान में कोड को ऐड करना पड़ता है जो कि कन्वर्ट करता है वैल्यूज़ को सोर्स टू टारगेट टाइप में और टारगेट टू सोर्स टाइप में, ठीक है। अब अगर आपने ये कन्वर्जन करनी है तो इसका मतलब आपको क्या करना है, IValueConverter का एक interface है, इसको इम्प्लीमेंट करना है। जब आप इसको इम्प्लीमेंट करते हैं तो इसके अंदर दो मेथड्स होते हैं जिनकी हमें इम्प्लीमेंटेशन प्रोवाइड करनी होती है। पहला मेथड है कन्वर्ट का और दूसरा मेथड है कन्वर्ट बैक का। तो अब हम प्रैक्टिकल करते हैं विजुअल स्टूडियो के अंदर और WPF के अंदर इसको इम्प्लीमेंट करते हैं और देखते हैं कि हम आई कन्वर्ट इंटर IValueConverter को किस तरह से इम्प्लीमेंट करते हैं और ये कन्वर्जन कैसे की जाती है। तो अब हम विजुअल स्टूडियो को ओपन कर लेते हैं। विजुअल स्टूडियो के अंदर मैंने एक एम्प्टी WPF application open कर ली है। अब सबसे पहले हम इसमें एक स्टैक पैनल ऐड कर लेते हैं और उसके अंदर हम एक टेक्स्ट बॉक्स को ऐड करेंगे और एक चेक बॉक्स को ऐड करते हैं, ठीक है। टेक्स्ट बॉक्स को ऐड कर लें और इसका नाम हम दे देते हैं टेक्स्ट वन, ठीक है। इसके अलावा एक चेक बॉक्स को ऐड कर लेते हैं और इसका हम नाम असाइन कर देते हैं चेक बॉक्स वन, ठीक है। टेक्स्ट बॉक्स का हम फ़ॉन्ट साइज़ भी थोड़ा सा इंक्रीज़ कर देते हैं फिफ्टी। तो आज के lecture में हमने ये करना है कि टेक्स्ट बॉक्स की, की टेक्स्ट प्रॉपर्टी को हमने बाइंड करना है चेक बॉक्स की चेक प्रॉपर्टी के साथ। बेसिक interface मेरा कंप्लीट हो गया है। अब यहाँ पे चूँकि मेरे पास एक टेक्स्ट बॉक्स है और एक चेक बॉक्स है तो इन दोनों को बाइंड करने के लिए मुझे एक interface इंप्लीमेंट करना पड़ेगा जिसको मैंने कहा है IValueConverter. तो interface इंप्लीमेंट करने के लिए मैं यहाँ पर एक क्लास ऐड कर लेता हूँ, ऐड न्यू क्लास, और इसको नाम दे देते हैं वैल्यू कन्वर्टर, ठीक है। और इसके अंदर फिर मैं इस फाइल के अंदर मैं क्लास बनाता हूँ टेक्स्ट टू बूलियन कन्वर्टर, ठीक है। और इसको मुझे इम्प्लीमेंट करना है IValueConverter interface से, ठीक है। IValueConverter interface से आपने इम्प्लीमेंट करना है। तो ये बता रहा है कि इस नेम स्पेस के अंदर इसने ऑटोमेटिक इंक्लूड कर दिया है। फिर इस पे आते हैं और करते हैं इम्प्लीमेंटेड interface. जब हमने इम्प्लीमेंट interface किया तो देखें इसने एक कन्वर्ट का मेथड बना दिया और एक कन्वर्ट बैक मेथड बना दिया। अब हमारे पास एक टेक्स्ट बॉक्स था और एक चेक बॉक्स था। अब हम ये चाह रहे हैं कि जब टेक्स्ट बॉक्स के अंदर यूज़र चेक लिखे तो ऑटोमेटिक ये चेक्ड हो जाए, ये सिलेक्टेड हो जाए, ठीक है। और जब अनचेक लिखें तो ये डीसिलेक्ट हो जाए। तो अब हमने ये इम्प्लीमेंट करना है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, हम इसके अंदर आते हैं कन्वर्ट के मेथड में, ठीक है। फर्स्ट पैरामीटर में आपके पास वैल्यू आती है टेक्स्ट बॉक्स की, सोर्स की वैल्यू आएगी। तो अब सोर्स की वैल्यू हमने यहाँ पे गेट कर लेनी है। हम यहाँ पे कर लेते हैं स्ट्रिंग के अंदर वैल्यू गेट कर लेते हैं, string data equal to value dot to string. ये ऑब्जेक्ट में तो इसको हम स्ट्रिंग में कन्वर्ट करें। तो मेरा यूज़ केस क्या था कि मैं चाह रहा था कि जब यूज़र टेक्स्ट बॉक्स के अंदर चेक लिखे तो जो है चेक बॉक्स ऑटोमेटिक चेक हो जाए, ठीक है। तो हम यहाँ पे एक कंडीशन लगाते हैं if data dot equals equals हम चेक कर लेते हैं कि अगर यूज़र ने चेक एंटर किया है तो मुझे क्या रिटर्न करना है, रिटर्न ट्रू कर देना है, ठीक है। और एल्स हम कर देते हैं रिटर्न फॉल्स कर देते हैं, ठीक है। ये तो हमारे पास थी कन्वर्ट की प्रॉपर्टी हमने की है। अच्छा, अभी हम एक काम करते हैं, अभी कन्वर्ट बैक को इम्प्लीमेंट नहीं करें, अभी हम सिर्फ कन्वर्ट को इम्प्लीमेंट करें। और इसको इम्प्लीमेंट करने के बाद अब हम आ जाते हैं मेन विंडो के अंदर। मेन विंडो के अंदर आ जाते हैं। अब आपने इस क्लास को XAML के अंदर एक्सेस करना है, टेक्स्ट टू बुलियन कन्वर्टर को XAML के अंदर एक्सेस करना है। तो हम पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमें, हमें ऐड करनी पड़ेगी रिसोर्सेज, ठीक है। विंडो रिसोर्सेज हम ऐड करते हैं और यहाँ पे हमारे पास कौन सी रिसोर्स ऐड करनी है, लोकली करनी है, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिखते हैं लोकल, ठीक है। और देखें टेक्स्ट बुलियन कन्वर्टर, इसको हमने एक्सेस करना था। इसको मुझे अब एक नाम असाइन करना है, मैं नाम असाइन कर देता हूँ माई कन्वर्टर, ठीक है। यहाँ पे हमने, मुझे यहाँ पे क्यों ऐड करना पड़ा, ताकि मैं इस क्लास को जो मैंने अभी वैल्यू कन्वर्टर की फाइल के अंदर डिफाइन की थी, मैं XAML के अंदर एक्सेस कर सकूँ। और किस नाम से एक्सेस कर सकूँ, माई कन्वर्टर के नाम से। अब हम बाइंडिंग की तरफ आते हैं। यहाँ पे मुझे लिखना है इसकी कौन सी प्रॉपर्टी की बाइंड करना है, चेक्ड की, चेक्ड और चेक्ड, असल में चेक्ड इवेंट है, हमें प्रॉपर्टी बाइंड करनी है इज़ चेक्ड, ठीक है। अच्छा देखें ये ट्रू या फॉल्स होता है, ट्रू करेंगे तो चेक हो जाएगा, अदरवाइज फॉल्स करेंगे तो अनचेक होगा। तो हमने बेसिकली ये कंडीशन की बेस पे चेक करना है, तो हम यहाँ पे बाइंडिंग ऐड करते हैं। जैसे हमने लास्ट lecture में पढ़ा था, बाइंडिंग ऐड कर लिया, फिर हम लिखेंगे एलिमेंट, हम किस किसके थ्रू बाइंडिंग करना चाह रहे हैं, ठीक है। अच्छा यहाँ पे हमने लिखना है बाइंडिंग, फिर आ जाएगा एलिमेंट नेम। एलिमेंट नेम क्या है, टेक्स्ट, और इसकी किस प्रॉपर्टी बाइंड करना है, टेक्स्ट की प्रॉपर्टी से, ठीक है। यहाँ तक तो वही काम है जो हम पहले करते रहे हैं कि बाइंडिंग किया है, लेकिन अब क्योंकि यहाँ पे टेक्स्ट को हमने ट्रू बुलियन में कन्वर्ट करना है, तो फिर मुझे यहाँ पे कन्वर्टर भी यूज़ करना है, तो मैं यहाँ पे लिखूँगा कन्वर्टर, ठीक है। और कन्वर्टर कहाँ से हम उठा रहे हैं, स्टैटिक रिसोर्सेज, और उसके बाद माई कन्वर्टर जो ऊपर नाम दिया था, ठीक है। तो बेसिकली अब हमने बाइंडिंग यूज़ किया, तो आप देखें बाइंडिंग करते हुए कुछ चीज़ें तो पुरानी हैं कि बाइंडिंग, एलिमेंट नेम और पाथ, ठीक है। और उसके बाद हमने कन्वर्टर यूज़ करना था, तो कन्वर्टर स्टैटिक रिसोर्सेज हमने डिफाइन किया माई कन्वर्टर के नाम से, जो भी हमने ऊपर डिफाइन किया था यहाँ पर। अब हम इसको एग्जीक्यूट करते हैं, ठीक है। अब मैं यहाँ पे अगर चेक लिखूँ, ठीक है, जैसे मैंने चेक किया तो ये सिलेक्टेड हो गया है, और अगर हम करते हैं अनचेक तो ये इसकी सिलेक्शन ख़त्म हो गई है, ठीक है। ये तो हमने वन वे यूज़ कर रहे हैं कि हमारे पास सोर्स हमारे पास चेंज हो रहा है तो डेस्टिनेशन भी जो है बेसिकली अपडेट हो रही है। अगर मैं अब यहाँ पे इसको इसको इवेंट हैंडल करूँ, देखिए अभी मैंने इसका इवेंट हैंडल नहीं किया था, तो अब यहाँ पे एक्सेप्शन थ्रो हो गई है। कन्वर्ट बैक का फंक्शन मैंने इंप्लीमेंट नहीं किया था, ठीक है, कन्वर्ट बैक का अगर आप यहाँ पर आए तो देखें कन्वर्ट बैक का इंप्लीमेंट नहीं किया था, तो यहाँ पे प्रोग्राम टर्मिनेट कर गया। अब हम इसको इम्प्लीमेंट करते हैं। यहाँ पे मैं चेक कर लेता हूँ, बुलियन में ले आता हूँ डेटा, ठीक है, और system dot convert dot to boolean, यानी मैं ये चाह रहा हूँ कि जब यूज़र ने अगर सेलेक्ट किया हो, चेक बॉक्स सिलेक्टेड हो तो टेक्स्ट बॉक्स के अंदर वैल्यू आ जाए लिखी हुई चेक, और जब यूज़र सेलेक्ट ना करे तो टेक्स्ट बॉक्स के अंदर वैल्यू लिखी हुई आ जाए अनचेक। तो मैंने डेटा कन्वर्ट, डेटा जो भी इनपुट थी उसको बुलियन में कन्वर्ट कर लिया, ठीक है। अब हम यहाँ पे देखते हैं if if data अगर ट्रू है तो मुझे क्या करना है, क्या रिटर्न करना है, मुझे रिटर्न करना है चेक, ठीक है, कि टेक्स्ट बॉक्स की वैल्यू में चेक आ जाए, और एल्स में हम रिटर्न कर देते हैं रिटर्न अनचेक, ठीक है। तो बेसिकली अब हमने कन्वर्ट बैक का फंक्शन भी इंप्लीमेंट कर लिया, यानी एक जब टारगेट अपडेट हो रहा है, चेक बॉक्स पे सिलेक्शन चेंज हो रही है, तो टेक्स्ट बॉक्स में वैल्यू भी अपडेट हो जाए। अब हम इसको देखते हैं, ठीक है। अब देखिए मैंने यहाँ पे क्लिक किया तो देखें चेक लिखा हुआ आ गया, अगर इसको क्लिक ख़त्म किया तो अनचेक लिखा हुआ आ गया, ठीक है। और इसी तरह से यहाँ पे मैं टेक्स्ट बॉक्स चेंज करता हूँ, चेक करता हूँ तो ये सिलेक्शन हो गई है, चेक्ड हो गया है। अगर अनचेक करूँगा, ठीक है, तो ये सिलेक्शन ख़त्म हो गई है, ठीक है। आपने एक चीज़ नोटिस की होगी कि अगर अनचेक के अलावा कुछ और भी होता है तो फिर भी सिलेक्शन ख़त्म हो जाती है। वो इसलिए होती है क्योंकि जो हमारी कंडीशन थी वहाँ पे हमने लिखा था जब इक्वल्स टू चेक को फिर रिटर्न ट्रू करना है, ट्रू करना है, ठीक है, अदरवाइज फॉल्स करें। तभी आप ये नोट करें कि अगर चेक के अलावा फर्ज करें सी भी लिखा है तो वो सिलेक्ट नहीं हुआ, जब चेक पूरा होगा तो फिर ही सिलेक्शन होनी है, ये, ये ट्रू होगा तो फिर ही यहाँ पे सिलेक्शन हो रही है। इसके अलावा कोई भी वर्ड होगा, जैसे अभी अनचेक हमने कंप्लीट नहीं किया था, फिर भी वो फॉल्स है, ठीक है। तो आज के lecture में हमने ये देखा कि अगर तो दो डिफरेंट टाइप के प्रॉपर्टीज़ का अगर आपने बाइंड करना है, बाइंड करने के लिए उनकी वैल्यूज़ को हमें कन्वर्ट करना पड़ता है, और जब वैल्यूज़ को कन्वर्ट करना पड़ता है तो मुझे एक interface इंप्लीमेंट करना पड़ता है IValueConverter, ठीक है। और इसके अंदर दो मेथड होते हैं, कन्वर्ट का एक मेथड होता है और एक कन्वर्ट बैक का मेथड होता है।